दोस्तों, कभी-कभी हम जो सुनते और समझते हैं, वो पूरी तरह सत्य नहीं होता. आपने कई महापुरुषों की बातें सुनी होंगी, कई बुध्धिमानी पुरुषों और गुरुदेव की बातें सुनी होंगी. उनका कहना ये होता है, कि संसार जीवन मोह और माया से भरा हुआ है, हमारे रिष्टे, हमारा धन, हमारी इच्छाएं, ये सब बस माया जाल है, और जीवन का असली लक्षे तो मोक्ष है, मुक्ती है, हमें आध्यात्मिक जीवन की ओर बढ़ना चाहिए, जब भी आप उनकी ब क्या हमें खुद की खोज करनी चाहिए, क्या हमें संसार के सुख का आनंद नहीं लेना चाहिए, जो लोग इस संसार जीवन में फंसे हुए हैं, क्या उनका जीवन पूरी तरह से व्यर्थ है, किसी को अपने माता-पिता के लिए धन कमाना है, तो कोई अपने परिवार को खुश रखना चाहता है, कोई अपने प्रेमी को पाना चाहता है, कोई बड़ा आदमी बनना चाहता है, तो कोई राज करना चाहता है, कोई साधारन जीवन जीना चाहता है, इसी प्रकार हम सभी के तरह-तरह के सपने हैं, तरह-तरह के विचार हैं, हम सभी को अपने जीवन म और खुद को जानो, खुद को पहचानो, आध्यात्मिकता की राह पर चलो। तब उस वक्त हमारे मन में, हमारे मस्तिश्क में तरह तरह के विचार उत्पन्न होने लगते हैं। तब हमें यह समझ नहीं आता कि आखिर हम संसार जीवन जीए या फिर आध्यात्मिक जीवन। आ आगे बढ़ते हैं और इसके पीछे कि वास्तविक्ता को जानते हैं और इन सब के बीच हमें जीवन में संतुष्टी कैसे मिलेगी। हम पूरी तरह से खुश कैसे रह सकते हैं। क्या हमें सब कुछ छोड़कर एक बौध भिक्षू की तरह सब कुछ त्याक कर आनंद हमारे रिष्टे पैसा कमाने की इच्छाएं। परिवार के साथ संबंध हमारे दोस्त। क्या यह कुछ माइने नहीं रखते। दोस्तों वास्तविक्ता तो यही है कि आप उन बुद्ध पुरुशों की बातों को अच्छी तरह से समझ ही नहीं पा रहे। क्योंकि वह कहना कि आपको सफलता प्राप्त करने के लिए आर्थिक रूप से सक्षम बनना आवश्यक है। इसका मतलब है कि जब तक आप गरीब हैं और आपके पास आर्थिक साधनों की सामगरी नहीं है तब तक आप अपने आत्मा की खोज में आगे नहीं बढ़ सकते। और ठीक उसी के संपन्नता और अमीर होना भी आपके आध्यात्मिक मार्ग की बाधा बन जाती है। कई महापुरुषों ने कई बौध पुरुषों ने अपनी बातें बहुत ही सीधी और सरल भाशा में कही है। लेकिन हम सभी उन बातों का अर्थ कुछ और ही निकाल बैठते हैं। हम सभी से ज्यादा तर लोग उनकी बातों का मतलब कुछ और ही निकाल लेते हैं। और उसे अपने जीवन में उतार कर हम अपना पूरा जीवन पूरी तरह से बरबाद कर लेते हैं। चलिए इसे कहानी के माध्यम से समझते हैं। एक बार की बात है महात्मा बुध नगरवासियों को उपदेश दे रहे थे, महात्मा बुध कह रहे थे कि संसार के माया जाल में मत फसो, संसार से उपर उठो, संसार से उपर उठकर ही तुम संसार को जी सकते हो। संसार में जो फस गया, जिसने अपनी बुध का इस्तिमाल नहीं किया, वह व्यक्ति जो समय पर अच्छे कर् में जुट जाता है वह आने वाले समय में बड़े दुखों का सामना कर सकता है क्योंकि उसके बुरे कर्म ही उसके दुखों का कारण बनेंगे इसलिए आप सभी इस संसार की मोह माया अर्थात इच्छा लालच क्रोध इत्यादी को ध्यान पूर्वक देखते हुए अपने कर् महात्मा बुद्ध ने अपना उपदेश समाप्त किया और वहां से चले गए महात्मा बुद्ध जब यह उपदेश दे रहे थे तो वहां पर उस नगर का सबसे धनी व्यक्ति वहीं पर मौजूद था और उस व्यक्ति पर महात्मा बुद्ध की बातों का बहुत गहरा असर पड़ा उसका मन अब संसारी जीवन में नहीं लगता था वह संसारी जीवन से हटने लगा था अब उसे अपना सब कुछ किया हुआ व्यर्थ नजर आने लगा था देखते ही देखते कुछ और 10-6-6 सालों में उसका सारा व्यापार चौपट होने लगा था। उस धनी व्यापारी परिवार के सभी सदस्य उसे इस तरह से देखकर बहुत चिंतित रहने लगे थे। और जब भी कोई उससे बात करने की कोशिश करता था, तो वह धनी व्यापारी एक ही बात कहता, यह धन दौलत तो सब बेकार की चीजें हैं, यह सब तो मोह माया है, सब बेकार है, भला हम रिष्टे निभा कर क्या करेंगे, यह सब तो वासना है, जीवन तो केवल एक ही है और कुल बंद कर दिया था, और देखते ही देखते वह धनी व्यापारी उस नगर का सबसे गरीब व्यक्ति बन चुका था, वह पूरी तरह से निर्धन हो चुका था, उसका सब कुछ बरबाद हो चुका था, और उसका पूरा परिवार सड़क पर आ गया था, एक दिन जब उस सदस भूखा है, उनके पास खाने के लिए कुछ नहीं और मैं उनके लिए कुछ नहीं कर पा रहा, वह यह सब सोच ही रहा था कि तभी उसे याद आया कि उसने महत्मा बुद्ध की बातों में आकर अपना जीवन बरबाद कर लिया, ना तो उसे मुक्ति मिली और ना ही धन, वह सोच रहा, मैं तो कहीं का नहीं रहा, थोड़े थोड़े भोजन के लिए भी आज मुझे रोज मरना पड़ता है, हर रोज मुझे महनत करनी पड़ती है, तब जाकर मेरे परिवार को दो वक्त की रोटी मिल पाती है, अपने परिवार की इस तरह से बुरी हालत देखकर उससे रहा नहीं गया, वह बहुत चिंतित रहने लगा था, वह बहुत परिशान हो चुका था, एक दिन वह अपने घर से भाग गया, रास्ते में जब वह आगे बढ़ रहा था, तब उसके मन में ख्याल आया कि वह कहां जाएगा, किस से मदद मांगेगा, आखिर अब उसक साथ कौन देगा, तब ही उसे याद आया कि उसे महात्मा बुद्ध के पास ही जाना चाहिए, क्योंकि बुद्ध के कारण ही आज उसकी यह हालत है, उसके हालात के जिम्मेदार तो वही है, मैं तो सीधा सीधा अपने मार्क पर जा रहा था, लगातार अपने व्यापार में उन्नती कर रहा था, लेकिन जब से मैंने उनकी बातें सुनी, तब से मेरा मन विचलित हो गया, मुझे समझ नहीं आया कि मैं जो जीवन जी रहा हूं, क्या वह सत्य है, या फिर जो वह जीवन जी रहे, वह सत्य है, उनकी चिकनी चुपड़ी बातों में आकर मैंने अपना स बुद्ध से कहता है, हे बुद्ध, आपको कोई ज्यान नहीं, नहीं आपने सत्य की प्राप्ति की है, आप तो केवल भोले भाले लोगों को फंसाना जानते हैं, अपनी चिकनी चुपड़ी बातों में उन्हें बहलाना जानते हैं, आप लोगों के सीधे पर का फाइदा उ धनी व्यक्ति था, आपसे मिलने से पहले सब कुछ ठीक चल रहा था, मेरे पास धन की कोई कमी नहीं थी, सारे एशो आराम थे, सारी सुख सुविधाएं थी, लेकिन जबसे मैंने आपका उपदेश सुना, मैं आपसे इतना प्रभावित हो गया, कि मैंने आपकी बातों को ह मानना शुरू कर दिया, और वह सारी चीजें छोड़ दी, जो मुझे संसारी जीवन से जोड़ती थी, अर्थात, संसार की सारी मुहमाया मैंने त्याग दी, और आज देखिए, आपकी वजह से मेरा पूरा परिवार भिखारी बन चुका है, वह छोटी सी कुटिया में रहत पूराते हुए, उस व्यक्ति से कहते हैं, आखिर तुम्हारे साथ क्या हुआ है, और तुमने मेरी बातों का क्या मतलब निकाला इस पर, वह व्यक्ति महात्मा बुद्ध को सारी बातें बता देता है, है आप कहते हैं कि धन दौलत की इच्छा करना, यह कामना, यह वासना स से बुरी है, आप सांसारिक जीवन को बुरा कहते हैं, और खुद इस संसार में आकर भिक्षा मांगते हैं, आप आध्यात्मिक जीवन को अच्छा बताते हैं, किन्तु मेरा एक प्रश्न है, इस आध्यात्मिक जीवन से हमें क्या मिलता है, इस से हमें क्या लाब, आपने कह कि हमें आध्यात्मिक जीवन से सुख प्राप्त होता है लेकिन मैंने तो जब से आध्यात्मिक जीवन अपनाया है तब से मुझे केवल दुख ही दुख मिला है यहां तक कि मेरे पास जो कुछ भी था वह भी सब मैं खो बैठा हूं आप लोगों को जूठा सुख दिखा कर उ कि आध« को आकर मैं तुम्हें तुम्हारे सभी प्रशनों का जवाब दे दूगा पहले तो उस विक्ती ने इंकार किया लेकिन महात्मा-बुध के आग्रह पर व्2 MYठी मात मां बुद की बात मान गया और आश्रम में जाकर वियान करने लगा रात्री के बाद महात्मा बु उसने तो यह भी देखा कि एक बड़ी मचली अपने पैरों से जमीन पर चल रही थी और एक कुत्ता समुद्र की गहराईयों में सांस ले रहा था इतना कहकर महात्मा बुद्ध शान्थ हो गए वो व्यक्ती महात्मा बुद्ध की सारी बातें सुनकर महात्मा बुद्ध से कहता है हे तथागत उसके आगे क्या हुआ आखिर आप चुप क्यों हो गए तब ही महात्मा बुद्ध उस व्यक्ती को समझाते हुए कहते है बेटा क्या, तुम्हें लगता है कि ऐसा वास्तव में हो सकता है इस पर व्यक्ति जवाब देते हुए कहता है बुद्ध अगर आप कह रहे हैं, तो यह अवश्य ही सच होगा क्यूंकि आप इतने बड़े ज्ञानी हैं, आपने सत्य की प्राप्ति की है तो आपके मुख से निकला हुआ, हर एक शब्द तो सत्य ही होगा तभी महात्मा बुद्ध मुस्कुराते हुए उस व्यक्ति से कहते हैं बेटा क्या तुमने कभी पहले ऐसा कभी होते हुए देखा है? क्या तुमने कभी किसी हाथी को देखा है? जो पर के साथ हवा में तेजी से उड़ता जा रहा हो इसके जवाब में वह व्यक्ति कहता है तथागत मैंने तो कभी नहीं देखा तभी महात्मा बुद्ध कहते हैं तुमने मुझसे प्रश्ण क्यों नहीं किया कि आखिर वह हाथी आकाश में कैसे उड़ सकता है इसके जवाब में व्यक्ति कहता है हे तथागत आपके मुख से सुनकर मुझे ऐसा लगा कि मानो वह सत्य हो और आप कह रहे हैं तो यह सत्य ही होगा इसलिए मैंने आपसे एक भी बार प्रश्ण नहीं किया तभी महात्मा बुद्ध उस व्यक्ति को समझाते हुए कहते थे कभी किसी की बातों पर मत जाना बलकि खुद विचार करो सोयम सोचो कि उस बात में कितनी सच्चाई है जो व्यक्ति कह रहा है क्या वह सच है आखिर वह कहना क्या चाहता है हो सकता है कि वह कुछ और कहना चाहता हो और तुम उसका अर्थ कुछ और ही निकाल रहे हो कम से कम तुम्हें एक बार प्रश्न करके ये समझना तो चाहिए कि आखिर वह कहना क्या चाहता है अगर तुम मुझ से पूछते कि आखिर वह हाथी हवा में कैसे उड़ सकता है तो इ नहीं बात मचली की, तो वह उसे जमीन पर चला रहा है. क्या ऐसा संभव नहीं हो सकता? इसके जवाब में व्यक्ति कहता है, हाँ, बिल्कुल ऐसा हो सकता है कि महात्मा बुद्ध उस व्यक्ति को कहते हैं. इसी प्रकार मैं कभी किसी को निर्धन या गरीब होने के लिए नही गरीबी, तुम्हारे विकास में बाधक ब बन जाती है, जिससे तुम और कुछ नहीं सोच पाते, नहीं कुछ समझ पाते हो. इन भिक्षूओं को देखो, जब इन्हें भोजन की आवश्यक्ता होती है, तो यह भिक्षा मांगने के लिए निकल पड़ते हैं. लेकिन यह भि इसले में उसे कुछ पैसे मिलते हैं, उन पैसों से भोजन खरीदता है और वही भोजन वह आपको भी सौप है और वही से भिक्षा आती है. तभी महात्मा बुद्ध उस व्यक्ति से एक और प्रश्न करते हैं. बेटा, यह बात तो सत्य है, लेकिन तुम क्या मुझे यह बत आते हैं. तभी महात्मा बुद्ध इस व्यक्ति को समझाते हुए कहते हैं, ठीक इसी प्रकार दुनिया में यदि हर कोई भिक्षा मांगने लग जाए, तो आखिर भोजन कहां से आएगा, अनाज कौन उगाए, व्यापार कौन करेगा, और लोगों की रक्षा के लिए धन क कहां से एकठा होगा, लोगों की जरूरतें कैसे पूरी होंगे, यह सुनकर व्यक्ति थोड़ा सा अचरज में पढ़ गया, और महात्मा बुद्ध से कहता है, किन्तु हे तथागत, आप ही तो कहते हैं, कि मनुष्य की इच्छा, कामना और वासना, लालच और क्रोध, यह चीजों से दूर रहना चाहिए, इस पर व्यक्ति महात्मा बुद्ध की बात काटते हुए कहता है, हे तथागत, पर दुनिया तो इसी पर चल रही है, इसके बिना भला यह संसार कैसे चल सकता है, हर किसी को पैसों की जरूरत है, बिना पैसों के वह अपने परिवार को नही नहीं कर सकता, वह अपने परिवार के लिए भोजन नहीं ला सकता, और यदि वह पैसे नहीं कमाए, तो वह भूखा मर जाएगा, तब ही महात्मा बुद्ध कहते हैं, बेटा, यह संसार इन चीजों से नहीं चल रहा, इन चीजों से बिगड़ रहा है, इस पर व्यक्ति कहत और आगे बढ़ते हैं, अर्थात मुक्ति के मार्क पर, यानि कि हम सन्यासी के मार्क पर चलते हैं, इस पर महात्मा बुद्ध जवाब देते हुए कहते हैं, बेटा, तुमने जो कुछ कहा, वह भी एक बहुत बड़ा सत्य है, इच्छा कामना, वासना और क्रोध, ऐसे ही ब प्रतिष्ठा और सम्मान कमा सकते हैं, क्योंकि हम सब अपना कर्म ही तो कर रहे हैं, एक किसान खेती करता है, पर वह अपनी खेती बिना बुरी भावनाओं के भी कर सकता है, एक व्यापारी व्यापार करता है, और इस व्यापार में चीजों को यहां से वहां पहुंचाना ह होता होता है और वह व्यापारी इन चीजों को बिना बुरी भावना के कर सकता है ठीक उसी प्रकार एक राजा भी अपनी प्रजा की रक्षा करता है और वह भी अपने कर्म बिना किसी बुरी भावना के कर सकता है और एक भिक्षू इन सभी लोगों को सही प्रकार और सही कार् मार्ग दर्शन करते हैं जो उस भिक्षू का कर्म है जो उसका कार्य है और जो व्यक्ति जाग्रित होकर अपने कर्मों का सही पालन करता है वास्तविक्ता में वही सन्यासी है वही भिक्षू है क्योंकि हम जो भी कर्म कर रहे हैं है वह हमारा इस संसार में रहने के लिए जीव फोना है खुद को पहचानना है खुद को जानना है एक बार यदि हमारे भीतर ज्ञान का उदए हो गया तब हम चाहे जो भी करें वह फिर संसारी हो या सन्यासी सब एक ही होते हैं इस पर व्यक्ति महातमा बुद्ध से कहता है यह बुद्ध किन्तु मैंने तो देखा है कि कि जाकर अपनी जिम्मेदारियां पूरी करो, जाओ, अपनी जिम्मेदारियां संभालो और धन कमाओ, और वहीं पर रहकर तुम आत्म ग्यान प्राप्त करो। उस व्यक्ति के प्रश्न का जवाब देते हुए महात्मा बुद्ध कहते हैं, भक्ती, क्या तुम शान्ति को हवा में उड़ा सकते हो। इसके जवाब में वह व्यक्ति कहता है, नहीं मैं नहीं उड़ा सकता। तभी महात्मा बुद्ध कहते हैं, केवल एक बच्चा ही हाथी को हवा में उड़ा सकता है। ठीक उसी प्रकार, जिस व्यक्ति को जो बनना है, वह तो वह बनकर ही रहेगा। जैसे किसी व्यक्ति को राजा बनना है, तो वह राजा बनेगा। ठीक इसी प्रकार, यदि किसी व्यक्ति को आत्म ग्यान की प्राप्ति करनी है, तो उसे सब कुछ तो त्यागना ही होगा। आगे महात्मा बुद्ध उस व्यक्ति से कहते हैं, बेटा, क्या तुम सब कुछ छोड़कर आत्म ग्यान के मार्ग पर आगे बढ़ते या फिर मुझे तो कुछ करने की आवश्यक्ता ही नहीं पड़ेगी सारे दुख दर्द सब कुछ समाप्त हो जाएगा और जीवन में चमतकार होने लगेगा और अंत में मुक्ति भी मिल जाएगी महात्मा बुध की यह बात सुनकर उस व्यक्ति को अपनी गलती का एहसास हो गया पदोन्नती महात्मा बुध के चरणों में गिर पड़ा और कहने लगा हे तथागत आप सत्य कहते हैं मैंने तो कुछ ऐसा ही सोचा था क्योंकि मेरा व्यापार सही नहीं चल रहा था तो मुझे लगा कि सब कुछ छोड़ कर सब मिल जाएगा मुझे कुछ करने की आवश्यक्ता ही नहीं पड़ेगी और मेरे सारे दुख दर्द हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगे और मैं आत्म ग्यान भी प्राप्त कर पाऊंगा तभी महात्मा बुध उस व्यक्ती से कहते हैं बेटा भिक्षू हो जाना कोई आसान बात नहीं है इसके लिए सब कुछ त्यागना पड़ता है एक एक चीज जिसे तुम बहुत प्रेम करते हो वह सारी चीजें तुम से एक एक करके दूर हो जाती है तो क्या तुम भिक्षू बनने के लिए तयार हो क्या तुम सब कुछ छोड़कर आध्यात्म के मार्ग में आगे बढ़ना चाहते हो इसके जवाब में व्यक्ती कहता है हे तथागत मुझे मेरी गलती का एहसास हो चुका है मुझे भिक्षू नहीं बनना मैं तो व्यापारी ही ठीक हूँ मैं तो अपने संसारी जीवन में ही ठीक हूँ परन्तु अब भी मेरे मन में एक प्रश्न शेश बचा है अगर आपकी आग्या हो तो वह प्रश्न भी मैं आपसे पूछना चाहूंगा तभी महात्मा बुद्ध उसे आग्या देते हैं इस पर व्यक्ति कहता है हे तथागत आप ही तो कहते हैं कि धन नहीं कमाना चाहिए पद, प्रतिष्ठा, अहंकार हमें दुख की ओर ले जाते हैं और संसार में यही तो है और क्या है? यदि हमें संसारी जीवन जीना है तो हमें यह सब तो करना ही पड़ेगा तभी महात्मा बुद्ध मुस्कुराते हुए उस व्यक्ति से कहते हैं क्या तुम्हें भूक लगी है? इस पर व्यक्ति कहता है हाँ, तथागत मुझे बहुत भूक लगी है तभी महात्मा बुद्ध उस व्यक्ति को भोजन करवाते है उससे भर पेट भोजन खिलाने के बाद महात्मा बुद्ध उस व्यक्ति से कहते है लो और खाओ ये सब तुम्हारे लिए ही है इसके जवाब में वह व्यक्ति कहता है तथागत, मैं पहले ही बहुत ज्यादा खा चुका हूँ, अब मुझसे और नहीं खाया जाएगा, मेरे पेट में अब थोड़ी भी जगह नहीं रह गई है, यदि मैंने और अधिक खाया तो मेरा पेट दर्द करने लग जाएगा, और फिर मुझे तरह-तरह की परिशानियां ह जितने की तुम्हें आवश्यक्ता है, क्योंकि हर चीज जब हद से ज्यादा हो जाती है, तो वह नुकसान जरूर पहुंचाती है, फिर वह चाहे धन हो, चाहे इच्छा, चाहे लालच, या फिर कामना या वासना, सब कुछ हद से ज्यादा आप पर ले चले, जो सांसारिक जीवन से हट कर नए जीवन में प्रवेश करवाए, क्योंकि वे लोग बुराईयों से लड़ने में तुम्हारी मदद करेंगे, तुम्हें ताकत मिलेगी, और तुम लगातार बिना विचलित, मैं अपना कर्म पूरी इमानदारी के साथ करूँगा, आपके दिये हुए मार में पूरी इमानदारी से चलूँगा, मैं आपको वचन देता हूँ कि मैं एक अच्छा व्यापारी और एक अच्छा इनसान बन कर रहूँगा, मैं आत्म ग्यान के मार्ग पर अपने कर्म करते हुए आगे बढ़ता रहूँगा, इतना कहकर वह व्यक्ति महात्मा दोस्तों, हमारे साथ भी कुछ ऐसा ही होता है, जब हम किसी सिद्ध पुरुष की बातें सुनते हैं, तो हमें लगता है कि संसारी जीवन व्यर्थ है, और हमने ने जो कुछ भी आज तक कमाया है, जो कुछ भी आज तक कर्म किये हैं, वह सब व्यर्थ है, दुनियादारी की सारी बातें बेकार हैं हमें तो आत्मग्यान के मार्ग पर बढ़ना चाहिए वही सही राह है लेकिन हम कभी अपने भीतर नहीं देख पाते कि हमें आत्मग्यान की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि आज हमारा वक्त बुरा चल रहा है और हमें कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा तब हमें आत्मग्यान नजर आ रहा है और जब कल हमारा वक्त अच्छा होगा हमारे जीवन में सुख होगा तो आत्मग्यान कहां पर होगा यह हमें जहात नहीं इसलिए जो आत्मग्यान के मार्ग पर चलते हैं उन्हें सुख और दुख से कोई फर्क नहीं पड़ता, उन्हें अपने व्यवसाय से भी फर्क नहीं पड़ता, उन्हें जीवन की जहंजट से भी फर्क नहीं पड़ता, वह तो बस आत्मग्यान के इस मार्ग पर खुशी-खुशी चलते रहते हैं और अपनी मन्जिल तक पह तोँच ही जाते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो से आपने क्या सीखा? वह मुझे आप कमेंट में जरूर बताईए। इसी के साथ में उम्मीद है कि आपको आज की वीडियो भी जरूर पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर चलिए फिर मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक के लिए अपना खयाल रखें धन्यवाद नमो बुद्धाए